हेलो फ्रेंड्स, मैं धीरज, आप सभी को अपना YouTube channel Dhiraj study tube में स्वागत है। आज हम फिर से 12th history chapter 1 का पार्ट नंबर 4 है ये, और इसमें जो Inte manke tatha asthiya अर्थात हड़प्पा सभ्यता, हड़प्पा सभ्यता के बारे में हमने पार्ट 1, पार्ट 2, पार्ट 3 में पढ़े हैं, जिसमें हमने हड़प्पा सभ्यता का आरंभ कैसे हुआ, हड़प्पा सभ्यता के लोग किस प्रकार से निर्वाह करते थे उसके कुछ तरीके जाने, वहाँ की कृषि प्रौद्योगिकी जाने, मोहनजोदड़ो के बारे में जाने, वहाँ का नाला का निर्माण कैसा था, किस प्रकार किया गया था, गृह स्थापत्य के बारे में जाने, दुर्ग के बारे में जाने। उसके बाद हमने सामाजिक भिन्नताओं का अवलोकन देखे, शिल्प उत्पादन के विषय में बढ़िया तरीके से जानकारी लिए। फिर उसके बाद हम माल प्राप्त करने से संबंधित कुछ नीतियाँ देखें। उसके बाद हमने मोहरे लिपि तथा बाट का प्रयोग देखे, जिसके अंदर बहुत सारे पॉइंट आता है, सभी पॉइंट को हमने कवर किए। उसके बाद प्राचीन सत्ता के बारे में देखे, उसके बाद सभ्यता का अंत देखे। लेकिन आज Part-4 में देखेंगे, और ये आज आ, जो कि चैप्टर 1 का आज लास्ट पार्ट है, Part-4। उसके बाद हम क्वेश्चन आंसर पर चलेंगे, चलेंगे, क्वेश्चन आंसर भी आपको करवाया जाएगा। तो यहाँ पे स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, पहला आप इस पॉइंट में हम पढ़ेंगे हड़प्पा सभ्यता की खोज। अब इसमें हड़प्पा सभ्यता की जो खोज है ये पॉइंट, तो इसमें सब हमने सब कुछ पढ़े, यहाँ पर सब कुछ जानकारी ली। तो ये धीरे पहले हड़प्पा सभ्यता किस प्रकार आया था, हड़प्पा सभ्यता वहाँ कैसा था, कैसे धीरे धीरे अंत हुआ, ये सब पूरा पढ़ लिए। ठीक, तो वही चीज़ को एक कहानी के माध्यम से आप इसको थोड़ा समझना है। हड़प्पा सभ्यता किस प्रकार पुरातत्वविदों ने भौतिक अवशेषों से प्राप्त साक्ष्यों के माध्यम से एक आकर्षक इतिहास के अलग अलग अंशों के एक साथ जोड़ा। मतलब कि बहुत छोटे छोटे पॉइंट को लेकर उसको एक तरह से कहानी बनाए, बहुत मतलब उसको जो खनन हुआ तो बहुत छोटे छोटे जो जो सबूत मिले सबको इकट्ठा करके उसको कहानी के तौर पर बनाए। लेकिन एक कहानी और भी है कि किस प्रकार पुरातत्वविदों ने सभ्यता की खोज की। जब जब हड़प्पा सभ्यता शहर शहर नष्ट हो गया तो धीरे धीरे उनके विषय में सब लोग भूल गए। जब लोगों ने इस क्षेत्र के सहस्राब्दियों बाद, मतलब हजारों साल बाद रहना आरंभ किया, तब वे यह समझ नहीं पाए कि बाढ़ या मिट्टी के कटाव के कारण अथवा खेत की जुताई के कारण या फिर खजाने के लिए खुदाई के समय यदा कदा धरती के सतह पर आने वाली अपरिचित पुरावस्तुओं का क्या अर्थ लगाया गया। मतलब कि धीरे धीरे हड़प्पा सभ्यता जो नष्ट हुआ तो वहाँ पे कुछ हजारों साल बाद जो व्यक्ति फिर से वहाँ बसने के लिए गए तो उन्होंने मिट्टी काटने के बहाने देखा, कुछ कुछ सबूत मिलने लगा, और या मिट्टी या उसको खेती करने, मतलब खेती करने के लिए गया तो खेती करने के बहाने कुछ सबूत मिल गया, या खजाना खोजने के बहाने बहुत मतलब बहुत तरीके से मतलब उसको खोजा गया। जैसे रेलवे लाइन वहाँ पर मतलब लोथल से लेकर मोहनजोदड़ो तक ले मतलब रेलवे लाइन की चल रहा था बना, वहाँ पर बन रहा था, तो उसमें मतलब जब रेलवे लाइन खुदाव के लिए कुछ मिट्टी खनन हो रहा था जिसमें ये सब सबूत मिले। ठीक, तो ये तो ये सब धीरे धीरे आदमी सब भूल गए थे, लेकिन फिर से हज़ारों सालों बाद इसका मतलब फिर दोबारा आया। उसके बाद हम यहाँ पर कनिंघम के भ्रम का जानते हैं। कनिंघम जो भारत का इसको डायरेक्टर बनाया गया था, इसको मतलब कि पुरातत्व उसको खनन कर दिए। जब भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण से पहले डायरेक्टर जनरल कनिंघम ने 19वीं शताब्दी के मध्य में, मतलब 19वीं शताब्दी के आ, मतलब मध्य में, मतलब 1850-60 के बीच, ठीक, तो 1850-60 के बीच अर्थात 19वीं शताब्दी, तो यहाँ पे मध्य में पुरातात्विक उत्खनन आरंभ किए। तब पुरातत्वविद अपने अन्वेषकों अन्वेषणों के मार्गदर्शन के लिए लिखित स्रोतों अर्थात साहित्य अभिलेख का प्रयोग अधिक पसंद करते थे। कनिंघम ने क्या किया, जब इसका खनन प्रारंभ किया तो उसमें सबसे पहले ये अपना ढूंढना मतलब ढूंढा कि लेख ढूंढा, ठीक, वह लेख या अभिलेख साहित्य पर सबसे ज़्यादा पसंद करते थे और वह सबसे ज़्यादा लिखना पसंद करते थे। क्योंकि एक भी पॉइंट मिला तो उसको लेख बनाकर लिख मतलब लिख दिया करता था कनिंघम। यहाँ तक कि कनिंघम की मुख्य रुचि भी आरंभिक इतिहास मतलब लगभग छठी शताब्दी ईसा पूर्व से चौथी शताब्दी ईसा पूर्व तक इसके बाद के कालों से संबंधित पुरातत्वों में थी, ठीक। आरंभिक बस्तियों की पहचान के लिए उन्होंने चौथी से सातवीं शताब्दी ईसा ईस्वी के बीच महा उपमहाद्वीप में आए चीनी बौद्ध तीर्थ यात्रियों द्वारा छोड़े गए वृत्तांतों का प्रयोग किया। पहले उपमहाद्वीप समझ लीजिए, पहले द्वीप क्या होता है, तो आप बहुत बड़े बड़े समुद्र के बीच बहुत मतलब टीला देखे होंगे या कहीं डिस्कवरी में देखे होंगे या कोनो पेपर में देखे होंगे, तो मतलब बहुत बड़ा समुद्र उसके बीच में कुछ टीला पहाड़ की तरह उगा हुआ है, तो उसी को द्वीप कहते हैं। और उपद्वीप उप महाद्वीप किसको कहते हैं, वैसे ही टीला बहुत समुद्र के अंदर बहुत मतलब कि दूर थोड़ा दूरी पर बड़ा छोटा बड़ा छोटा बहुत मतलब कि समूह होता है, उसी को उप महाद्वीप कहते हैं, ठीक। और वृत्तांत मतलब वृत्तांत मतलब उसके कुछ बारे में बताया या सबूत दिया या वही चीज़ हुआ वृत्तांत हुआ, ठीक। तो उन्होंने क्या किया कनिंघम जो लगभग हाँ लगभग वहाँ की बस्तियों की पहचान के लिए जो बौद्ध के लोग आए थे चौथी से सातवीं शताब्दी के बीच उपमहाद्वीप से आए थे, जो चीन के यात्री थे, उन्होंने कुछ वृत्तांत इसके बारे में दिए। कनिंघम ने अपने सर्वेक्षणों के दौरान मिले अभिलेखों अभिलेखों का संग्रहण, प्रलेखन तथा अनुवाद भी किया। उसमें जो सबूत मिले, जो लेख मिले, उसको क्या किया, उसको पढ़ा, पढ़ने के बाद उसको मतलब इकट्ठा मतलब सबसे पहले लेख को इकट्ठा किए, फिर उसको पढ़े, उसका दोबारा फिर से उसको प्रलेखन किए, मतलब दोबारा लिखे और फिर उसको जो नहीं समझ में आता था फिर उसको अनुवाद किए, ठीक। इस प्रकार खनन के समय वे ऐसी पुरावस्तुओं को खोजने का प्रयास कर करते जो उनके विचार में सांस्कृतिक महत्व थी। मतलब कुछ ऐसे ऐसा वस्तु को खोज करने में लगे थे जो कि सांस्कृतिक से जुड़ा हुआ था। हड़प्पा जैसी पूरा स्थल जो चीनी तीर्थयात्रियों के यात्रा कार्यक्रम का हिस्सा नहीं था और जो आरंभिक ऐतिहासिक शहर नहीं था, कनिंघम के अन्वेषण के ढांचे में उपयुक्त नहीं बैठता था। इसलिए हालांकि हड़प्पाई पुरावस्तु उन्नीसवीं शताब्दी में कभी-कभी मिलती और इनसे कुछ कुछ तो कनिंघम तक पहुंच पहुंची भी थी, फिर भी वह समझ नहीं पाया कि ये पुरावस्तु कितनी प्राचीन है। मतलब कि जब हड़प्पा जब हड़प्पा जैसे स्थान पर जो वहाँ पर जो तीर्थ यात्री सब आए कार्यक्रम किए, वहाँ मतलब कि जो यात्रा किए कार्यक्रम कुछ कुछ कार्यक्रम किए, तो उनसे कुछ कुछ बात जो कनिंघम लिए और उन्होंने उन्होंने कुछ बताया जो उसके बारे में कुछ सोचा मतलब कि बताया और हड़प्पा को कुछ कुछ वहाँ वस्तु भी मिली, पर उन्होंने वह वस्तु को ज़्यादा विस्तार से नहीं सोचा, मतलब उस पर ज़्यादा सर्च नहीं किया, ये सब बात है। उसके बाद एक अंग्रेज कनिंघम को एक हड़प्पाई मुहर मुहर दी। उन्होंने मुहर पर ध्यान तो नहीं दिया, उन्होंने उन्होंने उसे एक हिस्से ऐसे कालखंड में दिनांकित करने का असफल प्रयास किया जिससे वे अपर मतलब परिचित थे। ऐसा इसलिए था क्योंकि कई और लोगों की तरह उनका भी मानना था कि भारतीय इतिहास प्रारंभ गंगा घाटी में पनपे पहले शहर के साथ हुआ था। जो एक अंग्रेज़ थे उन्होंने कनिंघम को एक ऐसा सब मतलब मुहर दिया, मतलब मुहर जो मुहर नहीं होता है मुहर लगाने वाला, आपको बताए थे अगले वीडियो पार्ट थ्री में। तो यहाँ पे मुहर दी तो कनिंघम ने उस मुहर को ज़्यादा वही चीज़ मतलब ज़्यादा उस पर ध्यान नहीं दिया, उसको छोड़ दिया, ठीक। और सिंपल सी मतलब कि आदमी की तरह मतलब सिंपल सी इतिहासकार के तरह उन्होंने भी आगे सोचा कि मतलब कहा कि ये भारतीय इतिहास जो हड़प्पा सभ्यता जो कि भारतीय इतिहास का ही ये गंगा घाटी के किनारे ही इसकी शुरुआत हुई थी। उसके बाद फिर क्या किया, कनिंघम के अवधारणा के चलते यहाँ कोई आश्चर्य की बात नहीं कि हड़प्पा के महत्व को समझने समझ क्या समझने में चूक गए, मतलब हड़प्पा सभ्यता को समझने में चूक गया कनिंघम, ऐसी कोई बात नहीं है। ये आप देखिए, हम ये पहला अध्याय पढ़े हैं, आपको वही पहले अध्याय जो पढ़े हैं वही पहले दूसरा अध्याय में हड़प्पा सभ्यता के ही बारे में जानना है आपको। तीसरा अध्याय में यही है, तो पहला आप अध्याय पढ़े रहेंगे सही से, इसलिए अगला अध्याय आप जाने मतलब जल्दी से समझ पाएंगे। दूसरा अध्याय आपको समझने में कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक। उसके बाद यहाँ पे अब एक नवीन प्राचीन सभ्यता के बारे में, मतलब एक नया प्राचीन सभ्यता के कुछ बारे में जानते हैं, ठीक। तो कालांतर में बीसवीं शताब्दी के आरंभिक दसों दशक में दयाराम साहनी जैसे पुरातत्वविदों ने हड़प्पा में मुहरें खोज निकाली। जो हड़प्पा की खोज किसने की? तो दयाराम साहनी ने, ठीक, ऑब्जेक्टिव सब में आता है। तो दयाराम साहनी ने जो हड़प्पा से कुछ मुहरे की खोज निकाला जो निश्चित रूप से आरंभिक ऐतिहासिक ऐतिहासिक स्तरों से कहीं अधिक प्राचीन स्तरों से संबंध थी। अब उन उनके महत्व को समझने समझा जाने लगा। एक अन्य पुरातत्वविद राखल दास बनर्जी, ठीक, एक और है राखल दास बनर्जी जो कि मोहनजोदड़ो की खोज की थी। उन्होंने हड़प्पा से मिली मोहरों के साथ मोहनजोदड़ो की खोज निकाली थी, जिससे अनुमान लगाया गया कि ये दोनों पुरास्तर ही पुरातात्विक संस्कृति में भाग थे। इन्हीं खोजों के आधार पर 1924 में भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण के डायरेक्टर जनरल जॉन मार्शल ने पूरे विश्व के समक्ष सिंधु घाटी में एक नवीन सभ्यता की खोज की। 1924 में फिर उन्होंने जो भारतीय पुरातात्विक के जो डायरेक्टर बने थे कौन? जॉन मार्शल, उन्होंने पूरा विश्व में, पूरा दुनिया में सिंधु घाटी की सभ्यता की एक न्यू खोज निकाली और उन्होंने इस सभ्यता के बारे में पूरा दुनिया में इस बात को रखा, ठीक। और राखल दास बनर्जी जो कि मोहन मोहनजोदड़ो की खोज की और दयाराम साहनी हड़प्पा की खोज की, ये सब बात याद रखेगा। जैसा कि आ, जैसा कि एस एन राव, ठीक, एस एन राव जो इतिहासकार है, उन्होंने अपने book the story of Indian archaeology में लिखते हैं, मार्शल ने भारत को जहां पाया था उसे उससे तीन हज़ार वर्ष पीछे छोड़ दिया, ठीक। अपने मतलब मार्शल एक जो इतिहासकार ही है, उन्होंने मतलब जो जो ये इतिहासकार के बारे में या इसके बारे में बहुत सारे मतलब खोज की थी, उसके बारे में जो लिखा था एस एन राव, मार्शल ने, जो जॉन मार्शल ने आपको बोले थे भारतीय जो डायरेक्टर थे वही जॉन मार्शल, ठीक। तो जो पूरी दुनिया के बारे में, पूरा दुनिया को ये हड़प्पा सभ्यता के बात रखा, वही जॉन मार्शल के बारे में कौन कहा? तो एन राव अपने book the story of Indian archaeology, ये सब याद रखेगा, उसमें लिखा कि मार्शल ने जहाँ तक भारत को पाया उससे उसे उससे तीन हजार वर्ष पीछे छोड़ दिया। ऐसा इसलिए था क्योंकि मेसोपोटामिया के पुरास्थलों में कुछ हुए उत्खननों से हड़प्पा पुरास्थलों पर मिली मुहरें जैसी पर तब तक पहचानी न जा सकी मुहरें मिली थी। इस प्रकार विश्व को न केवल एक नई सभ्यता की जानकारी मिली पर यह भी वह मेसोपोटामिया के समकालीन थी। इति भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण के डायरेक्टर जनरल के रूप में जॉन मार्शल का कार्य का कार्यकाल वास्तव में भारतीय पुरातत्व में एक व्यापक परिवर्तन काल था, ठीक। ये जॉन मार्शल के कारण ही ये भारतीय इतिहास का कुछ नींव रखा गया, कुछ बात रखा गया। वे भारत में कार्य करने वाले पहले पेशेवर पुरातत्वविद थे और वहाँ यूनान तथा क्रीट में अपने कार्यों का अनुभव की भी लिए। हालांकि अधिक महत्वपूर्ण बात यह है कि कनिंघम की तरह भी उन्होंने आकर्षक खोजों में दिल दिलचस्पी थी, पर उनके दैनिक जीवन की पद्धतियों को जानने की भी उत्सुकता थी। मतलब कि जैसे कनिंघम ने नए नए चीज़ों को खोजना स्टार्ट किया, नए नए चीज़ों को खोजना चाहा और नए मतलब नई लेखों को पढ़कर उसको फिर से लिखा, अनुवाद किया। इसी तरह ये जॉन मार्शल भी थे जो भारत के पुरातात्विक मतलब जो जनरल थे, उन्होंने उसको भी मतलब इसके बारे में बहुत ज़्यादा दिलचस्पी थी, न्यू न्यू चीज़ों को पढ़ना, न्यू न्यू चीज़ों को खोजना। ठीक, उसके बाद हम यहाँ पे कुछ और चीज़ देखेंगे जो हम्म, पूरा स्थल, पूरा स्तर टीले। अब टीले किसको कहते हैं? जो मिट्टी के टीले, जो जैसे कचरा से बहुत बड़ा ढेर बन गया, बहुत बड़ा मतलब ऊंचा मतलब थक्की जिसको कहते हैं लग गया, उसी को टीला कहते हैं। वो बहुत समय हजारों सालों बाद मतलब इकट्ठा रहने के वह पत्थर के रूप में बन जाता है, उसी को टीला कहते हैं। पुरातात्विक पूरा स्तर वस्तु और संरचनाओं के निर्माण, प्रयोग और फिर उन्हें त्याग दिए जाने जाने से बनते हैं। जब लोग एक ही स्थान स्थान पर नियमित रूप से रहते थे रहते हैं तो भूमिखंड के अनवरत उपयोग तथा पुनः उपयोग से आवासीय मलबे का निर्माण हो जाता है, उन्हें टीला कहते हैं। वही बात जो आपको बताया वही चीज़ है। अल्पकालीन या अस्थायी परित्याग की स्थिति में हवा या पानी की क्रियाशीलता और कटाव के कारण भूमि खंड के स्वरूप में बदलाव आ गया। इन टीलों के मिले स्तरों से प्राचीन वस्तुओं के आभास का पता चलता है और ये क्या है, और ये दूसरे के रंग, प्रकृति और इनसे मिली पुरावस्तुओं के संदर्भ में भी, भी अलग होता है। परित्यक्त स्तरों जिन्हें बंजर स्तर कहा जाता है, परित्यक्त जिसको जो स्थान को छोड़ दिया गया, जिसको परित्याग कर दिया गया, उसको बंजर स्थान कहा जाता है। ठीक, मतलब खेती भी नहीं होता है, बस मिट्टी एकदम जैसे क्या कहते हैं ईटा की तरह बंजर हो जा बंजर हो जाता है, कठोर हो जाता है, उस पर किसी भी प्रकार प्रकार का खेती ना कुछ भी नहीं हो पाता है। वह जिसको मतलब लगभग उसको पचास साल, सौ साल, हज़ारों साल छोड़ दिया वो खेत को या उस ज़मीन को, तो वह बंजर ज़मीन कहलाने लग गया। ठीक, उसकी पहचान सभी लक्षणों के अभाव से की जाती है। सामान्य तौर पर सबसे निचले स्तर प्राचीनतम और ऊपरी भाग नवीनतम थे। ठीक, सबसे जो निचला भाग था वह सबसे पुराना और ऊपर भाग था वह नया भाग था। ये तो हाँ, इन स्तरों के अध्ययन को स्तर कार्य विज्ञान कहा जाता है। ठीक, इन स्तर को क्रम विज्ञान कहा जाता है। स्तरों से मिली पुरावस्तु के विशेष सांस्कृतिक कालखंडों से संबंध किया जा सकता है, जिसे एक पूरा स्तर पर पूरा सांस्कृतिक क्रम पता पता किया जा सकता है। ठीक, उसका यहाँ पे अगला इसमें देख सकते हैं आप, यहाँ पे जो जॉन मार्शल थे पूरा स्तर के स्तर विन्यास को पूरी तरह से अनदेख कर पूरे टीले के समान परिमाण वाली नियमित क्षैतिज इकाइयों के साथ उन्खनन सॉरी उत्खनन, जो उत्खनन मतलब खुदाई करने का प्रयास करते थे। इसका यह अर्थ हुआ कि अलग अलग स्तरों से संबंध होने का पर भी इकाई विशेष से प्राप्त सभी पुरा पुरावस्तुओं को सामूहिक रूप से वर्गीकृत कर दिया गया था। परिणाम स्वरूप इन खोजों के संदर्भ के विषय में बहुमूल्य जानकारी हमेशा के लिए लुप्त हो गई। धीरे धीरे मतलब कि लुप्त होने लगी है, वही चीज़ सब है। आप इनको बुक से आप फिर से बुक भी आप अपने से भी पढ़िए ताकि आपको बहुत बेहतर होगा। और हाँ, यदि आप part one, part two, part three नहीं देखे तो ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि बहुत इम्पोर्टेंट है और ये सब जुड़ा हुआ उसी से। और यदि यह सब देखते हैं तो आपको कोई मतलब कि जितना है हंड्रेड में से कम से कम नाइन्टी, नाइन्टी फाइव मार्क्स लाने से कोई नहीं रोक सकता। ये मेरा चैलेंज है, ये मेरा गारंटी है, ठीक। तो इस बात को आप हमेशा ध्यान रखिए और पूरा का पूरा देखिए, जैसे हम कहते हैं वही कीजिए। जैसे अगला बार जो स्टूडेंट्स मेरा बात माना, देखिए अब आज उनका कितना नंबर मार्क्स आया, बेहतर मार्क्स आया, बताया हूँ भी कितना कौन मार्क्स लाया था, ठीक। और यदि वीडियो अच्छा लग, लग रहा है तो लाइक कीजिए, नहीं अच्छा लग रहा है तो लाइक कीजिए या ना नहीं कीजिए, वह भी आप पर डिपेंड है। वैसे कर दीजिएगा तो बढ़िया ही रहेगा और शेयर ज़रूर करते रहिएगा। तो यहाँ पे आप देखते देखिए नई तकनीकें तथा प्रश्न, कुछ नए तकनीकें इसमें जुड़ा और उसके साथ साथ जब नया तकनीक जुड़ता है तो प्रश्न जरूर उठता है, न्यू न्यू प्रश्न आता है, वही चीज़ है। उन्नीस सौ चौवालीस में भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण के डायरेक्टर जनरल बने आई ई एम व्हीलर। अब जॉन मार्शल के बाद उन्नीस सौ चौवालीस में जो भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण के डायरेक्टर फिर कौन बने थे, तो जनरल कौन बने थे, तो आई ई एम व्हीलर बने थे। पहले जॉन मार्शल थे। इस समय इस समस्या का निदान किया उन्होंने। जॉन मार्शल मतलब जो कनिंघम थे, कनिंघम भी नहीं कर, कर पाया था, उसको जॉन मार्शल भी नहीं कर पाया था, उसका जो director I E M Wheeler ने बनाया था। तो दोनों को जो लेख पढ़ा, जो जॉन मार्शल का भी लेख पढ़ा, उसका कनिंघम का लेख पढ़ा, पढ़ने के बाद उन्होंने अगला काम किया। व्हीलर ने पहचाना कि एक समान क्षैतिज इकाइयों के आधार पर खुदाई के बजाय टीले के स्तर विन्यास का अनुसरण करना अधिक आवश्यक था। अब आपको एक बात बता दूं, जैसे कि बहुत सारे लोग मानते हैं कि अपने एक्सपीरियंस से सीखना वह सबसे बेहतर होता है, ये मूर्ख वाला काम होता है, ठीक। आप मतलब इतिहास में जाइए या कहावत आप सुने होंगे या पढ़े होंगे कि दूसरे को देखकर या दूसरे की एक्सपीरियंस से सीखना वह सबसे बुद्धिमान काम हुआ, वह नहीं कि अपने एक्सपीरियंस के द्वारा वह काम सीखा और उसको किया, तो मतलब आप बुद्धू हैं। आप मतलब जब तक अपने एक्सपीरियंस से सीखेंगे तब तक दुनिया धीरे धीरे आप मतलब उसका विनाश की ओर चला जाएगा, आप खुद धीरे धीरे विनाश हो जाएंगे, ठीक। तो दूसरे की दूसरे से एक्सपीरियंस से आप सीखिए, ठीक। यही काम I R E M Wheeler ने भी किया, दूसरे की एक्सपीरियंस से सीखा, दूसरे की एक्सपीरियंस से पढ़ाई किया, ठीक। व्हीलर ने पहचाना, जो आई आई ई एम व्हीलर ने पहचाना कि एक समान क्षैतिज इकाइयों के आधार पर खुदाई की बजाय टीले के स्तर विन्यास का अनुसरण करना अधिक आवश्यक है। साथ ही सेना के पूर्व ब्रिगेडियर के रूप में उन्होंने पुरातत्व की पद्धति में एक सैनिक परिशुद्धता परिशुद्धता का समावेश भी किया। जो मतलब व्हीलर ने कहा कि एक समान क्षैतिज इकाई जो है, मतलब क्षैतिज इकाई जो है, ठीक, उसको उसका आधार पर खुदाई की बजाय मतलब उसको खोदने की जगह आप टीले के स्तर का विन्यास कीजिए, ठीक, उसमें कुछ कुछ पता चल जाएगा। उसके साथ उसके साथ जो थे सेना का भी जो पूर्व ब्री ब्रिगेडियर, उन्होंने भी इस पुरातत्व में उसकी पद्धति पर एक सैनिक परिशुद्धता का भी मतलब कि ज्ञान दिया, उसके बारे में बताया। हड़प्पा सभ्यता की भौगोलिक सीमाओं का आज ही राष्ट्रीय सीमाओं से बहुत थोड़ा या कोई संबंध तो नहीं है, लेकिन उपमहाद्वीप के विभाजन तथा पाकिस्तान बनने के बाद सभ्यता के प्रमुख स्तर अब पाकिस्तान के क्षेत्र में है। बहुत सारे पाकिस्तान जब बना तो हड़प्पा के बहुत सारे अंश, बहुत सारे भाग, बहुत सारे जगह पाकिस्तान में चले गए। ठीक, इसी कारण से भारतीय पुरातत्वविदों ने भारत में पुरास्थलों को चिन्हित करने का प्रयास किया। कक्ष में हुए व्यापक सर्वेक्षणों के कई हड़प्पा बस्तियां प्रकाश में भी आई, मतलब नए नए हड़प्पा बस्तियां प्रकाश में भी आए, नए नए मिला भारत में। ठीक, खुदाई करने के बाद या पुरातत्वविद ने खोजा उसको आए। पंजाब और हरियाणा में किए गए अन्वेषणों से हड़प्पा स्थलों की सूची में कई और नाम जुड़ गए। हालांकि कालीबंगन जो कि राजस्थान में, लोथल, ठीक, गुजरात, राखीगढ़ और हाल में हुए धोलावीरा की खोज, वहाँ हुए अन्वेषणों तथा उत्खनन इन्हीं प्रयास का हिस्सा हुआ और नए अन्वेषण पर भी जारी हुआ। इन दशकों में नए प्रश्न हो गए। यहाँ कुछ पुरातत्वविद और आमतौर पर सांस्कृतिक कार्य मतलब उपक्रम का भी पता लगाने के इच्छुक थे। वहीं कुछ और विशेष विशेष पुरास्थलों की भौगोलिक स्थिति के पीछे निहित कारणों को समझने का भी प्रयास किया। पूरा वस्तुओं के रूप में निधि से भी जूझते और उनकी संभावित उपयोगिता को समझने का भी प्रयास किया। 1980 के दशक में हड़प्पा पुरातत्व में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी रुचि लगातार बढ़ती रही। मतलब 1980 के दशक में जब बहुत देखा, बहुत सारे सम मतलब वहाँ हड़प्पा से बहुत सारे वस्तु वहाँ से मिलने लग गए। उसका मतलब कि धीरे धीरे इसका इसका विस्तार बढ़ने लग गया। एक जगह खुदाई किया तो मतलब कि बहुत सारे विस्तार इसका धीरे धीरे ये खुदाई आगे बढ़ने लग गया। तो इसमें बहुत सारे रुचि लगने लग गया। बहुत सारे मतलब इतिहासकार आए, बहुत सारे मतलब सब उसको अपना अपना हिसाब से उत्खनन किए, अपना अपना ढूंढे। तो उन्नीस सौ दशक अस्सी के दशक में, उन्नीस सौ अस्सी के दशक के बीच में जो कि बहुत इतिहासकार आए, इसमें सबके बीच इसको रुचि लगने लगे। हड़प्पा और मोहनजोदड़ो दोनों स्तरों को उपमहाद्वीप के साथ विदेशी विशेषज्ञ संयुक्त रूप से कार्य करते रहे। वे आधुनिक वैज्ञानिक तकनीकें का भी प्रयोग करते थे। कुछ आए जो अपना वैज्ञानिक भी तकनीक का उपयोग करते थे, जिनमें मिट्टी, पत्थर।
धातु की वस्तुएँ, वनस्पति, जानवरों और अवशेष प्राप्त करने हेतु सतह और का अन्वेषण और साथ ही उपलब्ध साक्ष्य के हर सूक्ष्म टुकड़े विशेषण सम्मिलित है। वे अन्वेषण भविष्य में रोचक परिणामों की आशा दिलाते हैं। उसके बाद आप यहाँ पे <clears throat> कुछ कहानी है बना हुआ, इसको भी आप जान लीजिए, बेहतर होगा। हड़प्पा में व्हीलर, ठीक व्हीलर ने मतलब जो ये क्या है ए एम व्हीलर, हम जो न्यू डायरेक्टर जनरल बने थे भारतीय पुरातत्वी का, तो उन्होंने अपना कुछ बात बताया, मंतव्य बताया कि आरंभिक पुरातत्वविद कई बार साहस की भावना से कार्य करते थे। व्हीलर ने हड़प्पा में अपने अनुभव के विषय में लिखा है, अपने लेख में लिखा है कि मुझे याद आता है कि 1944 की एक गर्म रात को पुरातात्विक सर्वेक्षण के नवनियुक्त डायरेक्टर जनरल के रूप में अपने स्थानीय मुस्लिम अधिकारी के साथ हड़प्पा नामक एक छोटे एक छोटे रेलवे स्टेशन से एक गहरे बालू रास्ते पर चार मील चार मील की टा, टांगे की सवारी कर मैं प्राचीन स्तर के टीले जो चांद की रोशनी से अवलोकित थे। मतलब जो हड़प्पा स्टेशन थे, उन्होंने जो व्हीलर ने बताया कि एक अंधेरी रात था, उस रात को मैंने हड़प्पा एक छोटे से स्टेशन है हड़प्पा नाम का, उस स्टेशन से हमने अंधेरी रात में एक टांगे पर बैठकर लगभग चार मील की दूरी भी की और उस अंधेरी रात में उसका कुछ बारे में जानने की भी प्रयास किया। उसके समीप मतलब उसके निकट स्थित पर एक विश्राम गृह तक पहुंचा, मतलब विश्राम करने के लिए, आराम करने के लिए पहुंचा। अपने चिंतित सहकर्मी की इस चेतावनी की हमें अपनी निरीक्षण अगली सुबह साढ़े पाँच से शुरू किया और साढ़े सात बजे तक समाप्त कर देना चाहिए, जिसके बाद बहुत अधिक गर्मी हो जाती है। मतलब वहाँ रेगिस्तान जगह है, बालू जगह, वहाँ पर कोई घर नहीं, कोई पेड़ नहीं, एकदम टीला ही टीला, एकदम रेत ही रेत दिखाए, तो वहाँ काफ़ी गर्मी हो जाता था। मतलब रात को उस काम होता था खुदाई करने का, या मतलब चूँकि गर्मी होता था ना वहाँ, तो साढ़े पाँच से सात बजे तक खुदाई किया, उसके बाद बहुत ज़्यादा गर्मी किया। उसके बाद प्रवेश द्वार में काली आकृति के पंख वाले दृढ़तापूर्वक बैठ सो रहा तथा पड़ोस की बीहड़ से अनगिनत सियारों की रात हवा की चीरती हुई आवाज़ के बीच सोने भी लग गए, <clears throat> सोने चले गए। अगली सुबह ठीक साढ़े पाँच बजे बजे हमारे छोटे काफिले के बालू के टीले की ओर बढ़ना शुरू किया। फिर साढ़े पाँच बजे अगली सुबह को टीले की ओर गया। दस मिनट के भीतर मैं रुका और सबसे ऊंचे टीले को देखते हुए अपनी दृष्टि पर अविश्वास के साथ अपनी आंखें मल मन मलने लगा। छः घंटे बाद भी मेरे घबराए हुए कर्मचारीगण तथा सूर्य में सूर्य की तेज रोशनी में कुदालियों और चाकुओं के साथ कठिन परिश्रम कर रहे थे। मुझे डर लग रहा कि था कि मेरे सहयोगी काम के मेरे जुनून के कारण मुझे उनकी न समझ लें। <clears throat> ठीक, तो ये ने मतलब जो व्हीलर ने अपने कुछ बात बताए थे। उसके बाद हम जानते हैं अतीत को जोड़कर पूरा समस्या के बारे में। ठीक, उसको मतलब अब इसको एक अतीत के एक इतिहास को मतलब कि अतीत जो अभी का जो समय चल चल रहा उसको जोड़कर उसको मतलब कि टालने का मतलब कोई समस्या को टालने का हल जानते हैं। हम्म, ठीक, तो जैसा कि हमने देखा कि हड़प्पाई लिपि से इस प्राचीन सभ्यता को जानने में कोई मदद नहीं मिलती है, बल्कि ये भौतिक साक्ष्य हैं जो पुरातत्वविदों ने हड़प्पा जीवन को ठीक प्रकार से पुनर्निर्मित करने में सहायक हुए। और ये वस्तु जो कि मृदभांड, औजार, आभूषण, घरेलू सामान हो सकती। मृदभांड आपको बताए थे वही कच्चा बर्तन, औजार, आभूषण, सोने चांदी, घरेलू सामान भी मिले, जैसे कपड़ा, चमड़ा, लकड़ी तथा सरकंडे जैसे जैविक पदार्थ सामान्य सड़ जाते हैं। विशेष रूप से उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में जो वस्तुएं बच जाती वे पत्थर और पक्की मिट्टी तथा धातु। उष्णकटिबंधीय मतलब कि हमेशा बारिश लगा रहता था, हमेशा मतलब कि ज़मीन गीले रहते थे, वही उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में, जो कि वहाँ पर कुछ वस्तु थी जो कि ज़्यादा सड़ गल गए थे या बहुत पुराना था। ठीक, यदि यह भी याद रखना हो कि केवल टूटी हुई अथवा अनुपयोगी वस्तु फेंक फेंकी जाती, अन्य वस्तु संभवतः पुनः चक्रित की जाती थी। परिणाम स्वरूप वे बहुमूल्य वस्तुएं अक्षत अवस्था में मिलती है, या तो अतीत में खो गई थी या फिर संचय के बाद कभी दोबारा प्राप्त नहीं हुआ। इन शब्दों में कुछ खोजें प्रारूपिक की बजाय संयोगिक होती हैं। ठीक, उसके बाद यहाँ पे हम बात करें खोजों का वर्गीकरण, तो यहाँ पे खोजों का वर्गीकरण, हम्म, पुरावस्तु की पुनः प्राप्ति पुरातात्विक उद्यम का आरंभ मात्र है। इसके बाद पुरातत्वविद अपने खोजों को वर्गीकृत कर किए। वर्गीकरण का एक सामान्य सिद्धांत पदार्थ जैसे पत्थर, मिट्टी, धातु, अस्थि, हाथी दांत आदि के संबंध में होता है। दूसरे और अधिक जटिल उनकी उपयोगिता के आधार पर होता है। पुरातत्वविदों ने यह भी तय करना तय किया कि कोई पुरावस्तु और एक औजार या आभूषण या फिर दोनों अथवा अनु अनुष्ठानिक प्रयोग की कोई वस्तु, अनुष्ठानिक पर मतलब कि कोई विधि वाला भी कोई वस्तु भी हो सकता है। किसी पुरावस्तु की उपयोगिता की समझ अक्सर आधुनिक समय में प्रयुक्त वस्तुओं से उनकी समानता पर आधारित होती है। मन की चक्कियाँ, मन के वही मोती चक्कियाँ, पत्थर के फलक मतलब पत्थर के कुछ कुछ टुकड़े, पात्र मतलब कुछ बर्तन, इनके स्पष्ट उदाहरण हैं कि पुरातत्वविद किसी भी पुरावस्तु की उपयोगिता को समझने का भी प्रयास किया। उस संदर्भ के परीक्षण के माध्यम से भी पता करते हैं कि जिनमें वह मिली थी, क्या वे घर से मिली थी, नाले में या कर कब्र में या फिर मिट्टी में, ये कुछ कुछ बर्तन मिले थे, कहाँ मिला था, इस पर भी कुछ सोचने वाली बात है।
कभी कभी पुरातत्वविदों ने अप्रत्यक्ष साक्ष्यों का सहारा भी लिया, मतलब नहीं होने का भी सहारा लिया। मान लिया उन्होंने माना कि हाँ कोई वस्तु नहीं थी, उसका अगला काम किया। उदाहरण के लिए हालांकि कुछ हड़प्पा स्तरों को से कपास के टुकड़े भी मिले, कपास के टुकड़े मतलब कि रुई उई से भी मिले, पर पहनावे के विषय में जानने के लिए अप्रत्यक्ष साक्ष्यों के जैसे मूर्तियों के चित्रण पर भी निर्भर करना पड़ा उसको। ठीक, उसके बाद यहाँ पे पुरातत्वविद संदर्भ में रूपरेखाओं को विकसित करना पड़ता। हमने देखा कि पहली पहली प्राप्त हड़प्पाई मुहर को तब तक नहीं समझा जा सका तब तक जब तक पुरातत्वविदों उसे समझने के लिए सही संदर्भ नहीं मिला। सांस्कृतिक अनुक्रम जिनमें वह मिली थी तथा मेसोपोटामिया में हुई खोजों से तुलना दोनों के बीच संबंध हुआ। ये सब बात इसको समझाने वाला बात नहीं है, इसको आप पढ़ें या हमने पढ़कर बताए तो आपको सीधे समझ में आता है। ठीक, इसको आप दोबारा जो जो बात होता है समझाने वाला वह समझा ही देते हैं। ठीक, ऐसा नहीं है जो बात समझाने वाला वही बात को समझाते हैं। और बाकी ये सब कहानी, कहानी को का क्या समझाए, कहानी कोई समझाने वाला नहीं होता, पढ़िए पता चलता है, या बात को सुनिए अपने समझ में आएगा। उसके बाद व्याख्या की समस्या, ठीक, यहाँ पे पुरातात्विक व्याख्या की समस्या संभवतः सबसे अधिक धार्मिक प्रथाओं के पुनर्निर्माण के प्रयासों में सामने आई। आरंभिक पुरातत्वविदों को लगता थी लगता था कि कुछ वस्तुएं जो असामान्य और अपरिचित लगती थी संभवतः धार्मिक महत्व भी होती थी। मतलब वहाँ के कुछ मूर्ति भी मिली थी जो कि धार्मिक मिल होता था। इनमें आभूषणों से लदी हुई एक नारी मिन मतलब मृत मृत मृण मूर्तियाँ जिनमें से कुछ शीर्ष पर विस्तृत प्रसाधन थे, वे शामिल थे। प्रसाधन मतलब कि जो एक तरह से सजा हुआ जिसको मुकुट कहते हैं, या जैसे मूर्ति है उसके ऊपर मुकुट लगा, मतलब कुछ सजाया, मतलब सजाया गया था, सजावट के समान उसको बोल सकते हैं, उसी को क्या कहते हैं, प्रसाधन। ठीक, तो वहाँ पर कुछ मरा हुआ मूर्ति भी मिला, उस पर उसके सिर पर मतलब शीर्ष पर मतलब माथा के ऊपर एक प्रसाधन मतलब कि कुछ सजावट का भी सामान मिला, वह शामिल था। इन्हें मातृदेवी की संज्ञा दी गई, इन्हें मातृ देवी की संज्ञा दी गई। जैसे कि आप यहाँ चित्र के माध्यम से आप देख सकते हैं, ये कुछ मूर्ति मिला, इसके बॉडी पर आप देख सकते हैं ये कुछ सजावट मतलब कि मुकुट के देख सकते हैं। इसका हाथ है जो एक तरह से योग की अवस्था में है। ठीक, उसका बाद ये गहने पहने हुए हैं, योगासन की अवस्था में है। तो इनको क्या कहा कि ये मृण मूर्तियाँ है, मतलब मरा हुआ मूर्ति है जिसको मृत देवियों की संज्ञा दी गई। पुरुषों की दुर्लभ पत्थर से बनी मूर्तियाँ जिनमें एक लगभग मानकीकृत मुद्रा में एक हाथ घुटने पर रखकर बैठा दिखाया गया। कुछ पुरुष का भी चित्र मतलब कि वहाँ से कुछ वस्तु मिला, मूर्ति मिला जो कि मतलब मानकीकृत मतलब मानक के रूप में लाया, मानक मतलब मानव रूप, मानक मा, मानक मतलब मापने वाला, ठीक, जिसको मानदंड भी कहते हैं।
जैसा कि पुरोहित राजा को इसी प्रकार वर्गीकृत किया गया, मतलब कुछ पुरुष का भी वहाँ से मूर्ति मिला जो कि वह भी योग की अवस्था में, मतलब कि ध्यान की अवस्था में मिला, जिसको पुरोहित राजा की जो कि संज्ञा दी गई, जो वहाँ का राजा या शासक। अन्य दृष्टांतों में संरचना को अनुष्ठानिक अनुष्ठानिक वही विधि महत्व माना गया। इनमें विशाल स्नानागार तथा कालीबंगन और लोथल से मिली देविया भी वेदियाँ भी सम्मिलित हैं। वहाँ लोथल से भी कुछ कुछ वेदियाँ मिली, कालीबंगन से, मोहनजोदड़ो से कुछ कुछ मिला। मूर्ति जिनके जिनसे कुछ संभवतः अनुष्ठान के दृश्य बने हैं, वे परीक्षण के धार्मिक आस्थाओं और प्रथाओं को पुनर्निर्मित करने का भी प्रयास किया गया। कुछ अन्य जिन पेड़ पौधे उत्खनित हैं, मान्यता अनुसार प्रकृति की पूजा के संकेत मिले हैं। मोहरों पर बनाए गए कुछ जानवर जैसे कि एक सींग वाले जानवर मिले, जिस जिस आमतौर पर एक सिंगी कहा जाता है, एक श्रृंगी भी कहा जाता है, एक सींग वाला जानवर मिले, कल्पित तथा संश्लिष्ट लगते हैं। कुछ मोहरे पर आकृति जिसे पालथी मार कर योगी की मुद्रा में बैठा गया, कुछ मूर्ति मिली जो कि पलथी मारकर योग की अवस्था में मिला और कभी कभी जानवरों से घिरा हुआ दर्शाया गया, जो कि अर्ध शिव अर्थात हिंदू धर्म के प्रमुख देवताओं में एक का आरंभिक रूप से संज्ञा दी गई। इसके अतिरिक्त पत्थर की संख्या संख्याकार पुरावस्तु जो लिंग के रूप में वर्गीकृत किया गया, आप लोग समझ ही गए हैं। या मतलब कि कुछ कुछ जैसे शिवलिंग भी मिला वहाँ, मतलब तो इससे पता चलता है हिंदू धर्म भी वहाँ था। हर हड़प्पाई हड़प्पाई धर्म के कई पुनर्निर्माण इस अनुमान के आधार पर किए गए कि आरंभिक आरंभिक तथा बाद की परंपराओं में समानताएं होती थी। ऐसा इसलिए होता था क्योंकि अधिकांश पुरातत्वविद से ज्ञात होता है वह ज्ञात से अज्ञात अज्ञात की ओर बढ़े तथा मतलब जो पता है उसको न पता हुए मानते हुए आगे बढ़े, वर्तमान से अतीत की ओर उसको जोड़ जोड़ा। हालांकि यह नीति पत्थर की चक्कियाँ तथा पात्रों के संबंध में युक्ति संगत हो सकती है, लेकिन धार्मिक प्रतीक के संदर्भ में यह अधिक संदिग्ध रहती है। उदाहरण के लिए उदाहरण के लिए आइए हम अर्ध शिव जो मुहरों को देखते हैं, सबसे आरंभिक धार्मिक ग्रंथ जो कि ऋग्वेद लगभग 1500 से एक सौ एक हज़ार ईसा पूर्व के बीच संकलित है, उसमें रुद्र नामक देवता का भी उल्लेख मिलता है। ठीक, एक बात और जान लीजिए, जो ये है लिंग उस परिकृष्ट पत्थर को कहा जाता है जिसकी पूजा भगवान शिव के रूप में होती है। ठीक, उसके बाद जो पौराणिक जो पौराणिक परंपराओं जो शिव के लिए प्रयुक्त होता है, प्रयुक्त नाम है, पहली सहस्त्राब्दी मतलब एक हज़ार बाद जो लेकिन शिव के उल्टा बात करें तो रुद्र जो कि ऋग्वेद में न तो पशुपति है, सामान्य रूप से जानवर और विशेष रूप में मवेशियों के स्वामी, ठीक, जो कि रुद्र मवेशियों के स्वामी हैं और जानवरों के देवता, और न ही एक योगी के रूप में दिखाया गया। दूसरे शब्दों में यह चित्रण ऋग्वेद में दिए गए रुद्र के विवरण से मेल नहीं खाता। फिर फिर क्या यह कोई समन था, जैसा कि कुछ विद्वानों ने भी सुझाया। उसका बाद यहाँ पर और चीज़ देख लीजिए, जैसे कि यहाँ पे समन वे महिलाएं, मतलब समन का अर्थ है समन वे महिलाएं जो कि जादू, मतलब जादू टोना करता हो या दूसरी दुनिया से ताल्लुक रख लग, मतलब कि रखता हो, वह क्या हुआ, समन महिलाएं कहलाती, ठीक। तो वहाँ के कुछ समन महिलाएं का भी कुछ कुछ सबूत मिला, वहाँ भी कुछ जादुई होता था, जादुई शक्ति भी था, अलग दुनिया से कोई व्यक्ति संपर्क में रहता था, वही हुआ समन, ठीक। तो ये आज के चैप्टर में इतना ही चीज़ है। और एक चीज़ इसको भी जान लीजिए, बहुत काम का है। हम्म सबसे आरंभिक उत्खननों में एक मैके इन पत्थरों के विषय में बताता है। एक मैक है, मैके मतलब इतिहासकार है, उन्होंने बताता है लाजवर्द मणि, जैस्पर, चाल सैंडी तथा अन्य पत्थरों से बने छोटे आकार के शंकु जो सुंदरता के तराश और तैयार किए गए थे तथा जो दो इंच से कम भी ऊंचाई के थे, जो लिंग माना गया। दूसरी तरफ यह भी संभव है कि इनका प्रयोग मिट्टी पर खेले जाने वाले खेलों से होता है, जैसे चेस होता है तो चेस मिट्टी मिट्टी पर खेले गए मतलब कि उसको माना जाता है, या कोई उसको जो भगवान शिव का जो शिवलिंग जिसको लिंग माना जाता है, आप देख सकते हैं ये, ठीक। तो ये सब कुछ बातें रहा। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, नहीं अच्छा लगा हो तो कोई बात नहीं, लेकिन आगे ज़रूर शेयर कीजिएगा अच्छा लगा हो तो। और यदि चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसी तरह से वीडियो आपको हमेशा मिलता रहेगा। अब हम बात करेंगे 12th History का दूसरे नंबर चैप्टर पर आएंगे, ठीक। और एक बात इसको भी आप समझ लीजिए, हम ये इम्पोर्टेंट है और ऑब्जेक्टिव में ये पूरा काम आएगा। आरंभिक भारतीय पुरातत्व के प्रमुख कालखंड देख लीजिए, देख लीजिए 20 लाख वर्ष पहले, जो कि 20 लाख वर्ष पहले जो निम्न पूरा पूरा पाषाण युग था, अट्ठा मतलब अस्सी हज़ार वर्ष पहले जो मध्य पूरा पूरा पाषाण युग था, पैंतीस हज़ार वर्ष पहले ऊंचे पूरा पाषाण युग था, बारह हज़ार मध्य पाषाण, एक हज़ार नौ पाषाण जो कि आरंभिक कृषि तथा पशुपालक था, छः हज़ार जो ताम ताम्र पाषाण युग का मतलब तांबा का प्रयोग पहली बार वहाँ किया गया, इसलिए ताम्र पाषाण कहा गया। उसका छब्बीस सौ ईसा पूर्व हड़प्पा सभ्यता में आया, एक हज़ार ईसा पूर्व में आरंभिक लौहकालिक महापाषाण समाधान आया। छः सौ ईसा पूर्व या चार सौ ईसा पूर्व की बात करें तो आरंभिक इतिहास का लगा। ये सब अनुमानित लगा है, ये सब अनुमानित डेट है, ये कंफर्म डेट नहीं है, अनुमान के अनुसार ये बनाया गया है। इसी तरह यहाँ पे हड़प्पा पुरातत्विक के विकास के विकास प्रमुख चरण है हड़प्पा पुरातत्विक के विकास। अठारह सौ पचपन में हड़प्पा तथा मोर पर कनिंघम की रिपोर्ट आया था अठारह सौ पचहत्तर में।
1921 में माधे स्वरूप का वत्स द्वारा हड़प्पा में उत्खनन का शुरुआत हुआ। 1925 में मोहनजोदड़ो का उत्खनन हुआ। 1946 में आर ई एम व्हीलर द्वारा हड़प्पा में उत्खनन किया गया। 1955 में आर एम राव द्वारा लोथल में खुदाई की शुरुआत हुई। 1960 में बी बी लाल तथा बी के थापर के नेतृत्व में कालीबंगन का भी उत्खनन शुरू किया गया। तो ये सब याद रखिएगा, कालीबंगन को कौन मतलब उत्खनन किया गया था, कौन सा ईस्वी में मतलब कि ये सब उत्खनन करवाया गया था, ये सब इंपॉर्टेंट है, सब ऑब्जेक्टिव में काम आने वाला है। उन्नीस सौ चौहत्तर में एम आर मुंगर द्वारा बहावलपुर में अन्वेषण का शुरुआत हुआ। 1980 में जर्मन इतालवी संयुक्त दल द्वारा मोहनजोदड़ो के सतह अन्वेषणों का शुरुआत किया। उन्नीस सौ मतलब छियासी ईस्वी में अमेरिकी दल द्वारा हड़प्पा में उत्खनन का भी शुरुआत है। 1990 में एस आर एस एम विस्ट द्वारा धोरावारी उत्खनन का भी शुरुआत है। ये सब कुछ कुछ इम्पोर्टेंट है, ठीक। और यदि सबका पीडीएफ लेना है तो आपको टेलीग्राम ग्रुप में शामिल हो जाना, वहाँ पर सभी चीज़ का पीडीएफ मिल जाएगा। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उसके साथ इंस्टाग्राम, फेसबुक, ट्विटर पर भी शामिल हो सकते हैं। सबका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। अगला चैप्टर में बात करेंगे हम कुछ इससे जुड़ी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन लाएंगे और इसमें सब्जेक्टिव की बात भी करेंगे। अगले अगले मतलब कि वीडियो में हम बात करेंगे, ठीक। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।